तो hello guys, welcome back to my channel Naazmeen.
चलो स्टार्ट करते हैं हम अपने मसालों के साथ चिकन वो सॉरी chicken stew. तो ये है साबुत धनिया, जीरा, थोड़ी सी सौंफ, तेज पत्ता, गरम मसाला और सूखी मिर्च।
ये क्या है?
और ये है तीन बड़े बड़े तीन बड़े Onion, तीन बड़े टमाटो एंड मिर्ची, हरी मिर्च।
Onion onion.
तो चलो गाइस चलो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले डलेगा ऑयल, ऑयल डलेगा ये।
डल गया।
तो गाइस आप देखते हैं क्या डलेगा इसमें। इसमें डला है ये, अब देखते हैं क्या करना। तो गाइस अब onion and tomato and onion बस
नहीं नहीं ऑनियन डालेंगे, डालेंगे डालेंगे गरम मसाला, फिर गरम मसाला। ये अच्छे से भुनाई कर रही है हो रही
देख लीजिए, आप नहीं बोलोगे। वेरी वेरी टेस्टी। एक चम्मच बिग मिक्स कर रही है मेरी मम्मी का हाथ दिख रहा होगा आपको, है ना। और देख लीजिए यहाँ पे, यहाँ ये सब्जी पड़ी है, मसाले,
ये करना पता देख लो जरा
लहसुन का पेस्ट और है ना चिकन भुन चुका है। अब डलेगा इसमें नमक एक स्पून, दो टू स्पून
स्वाद अनुसार।
स्वाद अनुसार।
ये डलेगी हल्दी,
अब डलेगी हल्दी इसमें वन टू स्पून। अब ये मिक्स होएगा और डलेगा इसमें क्या डलेगा, अब ये वापस मिक्स होएगा। मिक्स हो रहा है अच्छे से। और और जब डलेगा ये मिर्च, वो भी इसको तोड़ के डालेंगे अच्छे से।
ये सारे मसाले।
और ये सारे मसाले इसमें चल जाएंगे और मिक्स होएगा ये फिर
अब डलेगी सब टमाटर और हरी मिर्च।
टमाटो और हरी मिर्च मिक्स होएंगे। मिक्स हो रहा है अब गाइस, ज्यादा वाटर डालेंगे।
पानी डाल के ढक कर पकाएंगे
अब ये मिक्स होएगा
पाँच से सात मिनट।
पाँच से सात मिनट। वाइट कॉकरोच। तो गाइस ये अब अब ढक दिया है थोड़े पाँच से सात मिनट तक। अब अभी ये वाटर जाएगा बाहर।
बाद
गई मेरी मम्मा। गाइस ये देखिए तो गाइस ये अब ओपन हो रहा है, देख लीजिए। अब ये वापस मिक्स होएगा अच्छे से। ये देख लीजिए कितना स्वादिष्ट लग रहा है खाने में, पता नहीं कितना अच्छा होगा। देखिए अब ये थोड़ा सा गैस ऑफ होएगा और देख लीजिए यहाँ पे अच्छे से हमारा बन रहा है chicken stew, chicken stew बन रहा है। ये अब मिक्स हो रहा है, मिक्स हो रहा है। ये गए हमारा chicken stew अच्छे से, इसलिए हो रहा है क्योंकि यार हम बना रहे हैं। मैं बिना खाए कुछ कुछ भी बोलती जाती हूँ, पागल हो गई। डलेगा इसमें धनिया पिसा हुआ
तीन चार चम्मच
तीन चार चम्मच है गाइस, बहुत ज्यादा है ये, ज्यादा ना डल जाए मम्मा, नहीं डलेगा गाइस, नहीं डलेगा, मम्मा कह रही तो नहीं डलेगा। तो गाइस ये तो तो ग, ग, तो गाइस ये अब मिक्स हो रहा है, देख लीजिए आप खुद ही। आय हाय मुझे तो खाने के मन में आ रही है कच्चा ही। अच्छे से देख लीजिए कितना प्यारा है, देखो। आय हाय मेरा प्यारा सा chicken stew, देख लीजिए गाइस आप खुद ही। ये सारी वीडियो गाइस आज मैं बनाई हूँ, मम्मा ने बोला है क्या कितना एक सौ, इसको बुनाई करेंगे एक सौ दो मिनट, फिर इसमें डालेंगे धनिया, दही।
दही, धनिया तो डाल चुके हैं। ये देखिए गाइस सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है हमारा और अच्छी बड़ी खुशबू आ रही है ना हमेशा।
यहाँ बहुत अच्छी खुशबू आ रही है।
तो इसको बुनाई करने के बाद हम अब लास्ट स्टेप है हमारा दही डालना। ये देखिए दानेदार स्टू रेडी हो गए। आप फुल वीडियो में बने रहिएगा। इस वीडियो अच्छा लग रहा है, निशा की वॉइस अच्छी लग रही है तो प्लीज आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और भी अच्छे अच्छे निशा की वॉइस अच्छे अच्छे ब्लॉग देने वाली आपको बहुत सारे।
हाँ तो गाइस
ये देखिए गाइस हम अच्छे से भुन गया है। अब इसमें डालेंगे हम दही।
दही,
निशा पकड़ो कैमरामैन, ऐसे रखो, ऐसे रखो
तो गाइस अब इसमें जाएगी दही
दही
ट्वेंटी रुपीस वाली,
ढाई सौ दो सौ ग्राम बोलते हैं,
दो सौ ग्राम वाली, तो पता ही नहीं कुछ भी।
ट्वेंटी रुपीज की।
<laughs>
तो इसमें डालते हैं हम दही।
आ दही दो सौ ग्राम की।
यस,
देख लीजिए गाइस, इसमें चलेगा दही। अभी मिक्स होएगा। देख लीजिए आप, कितना अच्छा लग रहा है। ये अब रेडी होने वाला है दो मिनट बाद। तो और गाइस जब मैं कहीं और देख लेती हूँ ना, जब कैमरा मेरे से थोड़ा सा ऐसा हो जाता है। देख लीजिए गाइस कैसे उबल रहा है। सॉरी उबल रहा नहीं, कुछ और ही हो रहा है मुझे पता।
पक रहा है।
हाँ पक रहा है, इसके बबल फूल रहे।
तो सारे खड़े मसाले का जितना भी फ्लेवर है ना गाइस, अब एकदम फुल घुल मिल गया है और मजे की बनी हुई है।
हाँ
तो इसको भी हम दही को पकाएंगे तीन से चार मिनट तक तेज आंच में।
अच्छे से
और मीशा के हाथ में कैमरा अच्छे से नहीं पकड़ पा रहा है, इसलिए इसका हाथ टूटा हुआ है ना, और आज इसका मन भी नहीं है वीडियो बनाने का, मुझे ऐसा लग रहा है, है ना मीशू? एक मिनट, आज आपका मन नहीं है क्या वीडियो बनाने का? गाइस आज इसकी तबीयत भी मुझे ऐसी लग रही है, मैंने इसको बोला भी था मैं कुछ शूट कर लूंगी, लेकिन इसको भी शौक है कि मैंने मुझे बनाना है, है ना? मम्मा ने मना किया था ना, वरना कोई बोलेगा बच्ची से जबरदस्ती कराई। इसकी देखिए आंखें में पानी आ रहा है, जुकाम बहुत तेज लगा। कल इसमें इसका जो बर्थडे था ना, इसने कुछ ज्यादा ही आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, जो मन मर्जी आई थी वो ही कर दी बस। ऐसे नहीं करना चाहिए ना, मतलब मैं बना लो, आप आराम कर लो। हाँ मेरी तबीयत ठीक है तो दवाई लेना पापा से, है ना।
नीचे जाओ।
तो देखिए गाइस हो गई हमारा ऑलमोस्ट रेडी। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे गाइस, ऐड करेंगे पानी को, ताकि हमें सिर्फ थोड़ा बहुत इसको अच्छे से रखना है, क्योंकि इतना गाढ़ा करेंगे तो और ज़्यादा सूख जाएगा। तो सूखा सूखा नहीं रखना है, बाद में चिकन है तो चिकन आपको पता है एब्जॉर्ब करता है बाद में। तो हल्का सा हम पानी डालेंगे, आधा गिलास बस, ज़्यादा नहीं, क्योंकि स्टू में जो मज़ा है ग्रेवी के साथ वही मज़ा आता है गाइस। ये देखिए हो गया ना, ये देखिए इतनी ग्रेवी चाहिए हमें बस, और कोई नहीं। एक बॉईल आने तक हम पकाएंगे इसको। तो गाइस इसको अच्छे से एक मिनट के लिए पका लेंगे हम, ताकि जो अपन ने पानी डाला है ठंडा ही डाला गाइस। अगर आप गर्म डाल सकते हो तो गर्म डाल सकते हो, गर्म करके थोड़ा निवाया। ये देखिए तो ये स्थिति पे आ गया है अभी इस टाइम पे।
तो ये मेरे गाइस कुकिंग व्लॉग आते रहेंगे आते रहेंगे, आपके साथ शेयर करती रहूंगी गाइस, जो भी मेरे साथ, जो भी मैं घर में बनाती हूँ। अगर आपको एक्स्ट्रा कोई कुकिंग सीखनी गाइस, मतलब जो recipe की अगर आपको नहीं आती हो या फिर आप चाहते हो मेरे से व्लॉग में कि भाई मैं उस recipe का कुकिंग वीडियो बनाऊं, तो प्लीज़ आप कमेंट करना गाइस, मैं ज़रूर शेयर करूंगी आपके साथ, आपकी डिमांड पर भी। आता तो देखो गाइस सभी आजकल सब यूट्यूब से सीख लेते हैं, कोई अपनी मम्मी से, कोई अपनी घर वालों से, जितनी भी ओ, सीखना पड़ता है गाइस, पेट में से सीख कर कोई भी नहीं आता है ना, ये बात तो सच है। ये देखिए गाइस, अब बस इसको हम फ्लेम इसकी ऑफ मतलब स्लो कर देंगे और अब हम डालेंगे इसमें लास्ट में गरम मसाला। ये गाइस घर का गरम मसाला है मेरा। अगर आपको इस गरम मसाले की भी recipe देखनी है तो प्लीज़ मुझे बताना, मैं आपके साथ ये भी शेयर करूँगी। और इसको देखिए एक बार गरम मसाला को अच्छे से मिला लीजिए। हम पिसी हुई लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं करना गाइस, ये सिर्फ Khade Masale Ka Chicken stew बना है गाइस, पाकिस्तानी बोल लीजिए या फिर इंडियन बोल लीजिए। तो मुझे सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी recipe देखती हूँ इसमें वीडियो में जो जो भी देखती हूँ ना, तो मैं उनको ही फॉलो करके और फिर कुछ अपना ऐड करके इसको बना देती हूँ अच्छे से। तो ये देखिए गाइस गरम मसाला भी अच्छे से मिल गया है और ये देखिए अपना शोरबा भी अच्छे से हो गया। तो ये थोड़ा थिक हो जाएगा जब तक हम इसको ढककर और एक थोड़ा सा और गरम मसाला डालेंगे इसमें। अब इसको चलाना नहीं है, इसको ढक के रख देना सीधा ही, ताकि ये हमारे को अच्छा टेस्ट फ्लेवर देगा। तो हो गया हमारा कंप्लीट स्टू।
गाइस हमारा कंप्लीट स्टू ये देखिए माशाल्लाह। तो अब हम इसको टेस्ट करके बताएंगे आपको। देखिए।